इसका इंपोरटन्स क्या है वाइट इस टडी किया जाता है तो यह इतना इंपॉर्टन्ट क्यों है सोला सिस्टिम का स्टड़ी करना हैं है सोलर सिस्टिम का स्टड़ी करने के लिए हम स्टैइलरन के ऊपर एक मिशन भी एह तो होर फार घोच है तो इतना कहचा करते इतना टाइम थे टैइन ती करते तोवाइव अपोर असर के अशर से दोशने स्वेद्री तो डीने देटे सो से डियर टुस्थरी अश्म about the universe. one is the steady state theory and it is the big bang theory, considering these two theories that are like what the universe made, they want to know the basic things which formed the universe, and they have linked to quantum mechanics by developing this theory called string theory, and from this theory they are at the relevant to the i.e. in this thing theory they are basically connecting this super this gravitation in quantum particles and for that thing they need to study the origin of the universe and this could be the one reason but another reason is that due to this population all the things we seem that we have overpopulated the earth so finding an alternate alternative to live or sustain our species or even to grow intellectually and to understand the universe or the home which we are living in we need to study the solar system and other things are like how can we if we consider ourselves overpopulated then how can we harvest how can we get more energy how can we work more efficiently so we need to find a sustainable source of energy around the universe so we can develop into advanced civilization yes okay great answer good means what I expected I would get a lot of points I would add in the future but before that also someone else wants to tell you something to add to it solar system why do we study see if you study you are also studying astronomy scientists or in big organization they also means they are studying they are studying so we can do it so we can do it यह प्लाइनेट के से बने हैं तो यह पार्ट है बट हमारा जो वर्क होता है इतना हम रॉकेट लॉंच करते हैं अलग-अलग स्पेस्क्राप्ट हर प्लाइनेट के ऊपर चोड़ते तो दिर इस अपर फॉम डैट सम और रीजन्स आलसो तो वह रीजन्स क्या है कि एक तो विभाउच ने बताए कि अर्थ जो है वो पॉपुलेटेड हो रहा है मिसवाट की अर्थ की जो पॉपुलेशन है यूमन पॉपुलेशन बता रहा हुँ है वो एक्सपोनेंशल ली बढ़ रही है और यू नो डैट कि अगर कोई पॉपुलेशन बढ़ती है कौनसी भी दूमिंग कैपैसिटी वह एक थ्रेशोल होता है उसका उस थ्रेशोल की उपर अगर क्रॉस होता है वह बैलेंस तो वह बैलेंस बिगर जाता है और डिजैस्टर साने शुरू होते जो से आमने लास्ट भी देखा करोना का यह पार्शली यूमन पॉपुलेशन की वज़े से आया है पार्शली नैचरल है मेंस बट ऐसे डिजैस्टर साने शुरू होते हैं तो हैंडल डिजैस्टर दू तो इस पॉपुलेशन और रिसोर्स कंजूमिंग हमें एक तो एक ऐसा फाइन करना पड़ेगा की रिसोर्सेस फाइन करने पड़ेंगे जो हमें अर्थ के उपर लगते लाइक वाटर है फ्यूवेल्स है अलग अलग बहुत सार्व रिसोर्स है या फिर हमें एक ऐसी प्लेस्ट कर सके कि जहां से हम यहां की पॉपुलेशन या यहां से वहां शिफ्ट हो सके तो यह एक रिजन है सोलर सिस्टिम को एक्स्प्लोर करने का तो तो से थर्ड कि आपको पता होगा कि लगबग तीन करोड साल पहले अर्थ के उपर बहुत बड़े एनिमल्स थे कोई बताएगा कोन से एनिमल्स थे वह इस डाइनोसर्स थे ओके तो डाइनोसर्स एक्स्टिंट हुए उसका कारण क्या था एक एस्ट्रोइड था जो इसका इंपक्ट अर्थ के उपर हुआ और ड्यू टू डैट इंपक्ट और कोलिजन और के उपर जितना भी लीविंग स्ट्रक्चर था लीविंग एको साइकल थी वह डिस्ट्रोइ हुई ओके तो शुर उसकी वाज़े से पूरी डाइनसर और वह जो स्पीसिस थी वह इंस्टिंक्ट हो गई तो एज यूमन बीन एंट इंटिलिजन स्पीसीज हम हमारे स्पीसीज और स्पीसीज अलसो और लाइफ ऑन अर्थ इसे प्रोटेक्ट करने के लिए एसे नैच्रल डिजास्टर नहीं आये या आये भी तो उनका कैसे हम उसे हैंडल कर पाए इसका पूरा स्टडी करने के लिए और उसके प्रोटेक्टिव मेजर लेने के लिए हमें सोलर सिस्टिम का सब एंगल से स्टडी करना पड़ता है ओके लाइक एस्टरोइड अगर कोई आता है या कोई एस्टरोइड प्रोके आ रहा है तो उसका हमें अभी उब्सरवेशन लेना पड़ेगा अगर उर्थ के उपर टेंपरेचर बहुत बढ़ रहा है तो हओ इसकी लिए भी हमें और प्लैनेट की स्टडी करनी, पड़ेगी कि जहाँ पर उलड़ी टेंपरेचर बहुत जादा है तो वहां पर कैसा इन्वर्मेंट है क्या इफेक्ट आया है लाइक देट कहां पर अर्थ के ऊपर अगर पानी खतम हुआ नो ड्रिंकिंग वाटर तो फिर हम कैसा उसे हैंडल करेंगे तो इसे लॉट आफ तिंग से जिसका बेसिक साइन्स जो है वो एक्स्प्लोरिंग आवर सोलर सिस्टिम यहां से चालो होता है तो इस एक्सप्लोर दो सोलर सिस्टिम इन डीटेल एक मैं एक इंट्रेस्टिंग बात यहां पर बता दाओ देन वी गो तो आवर डायेक्ट पीपीट कि आपको जैसे पता है कि अर्थ सन जो है उसकी हाफ लाइफ अभी खतम हुई है ओके फोर पॉइ यह वह एक रेड़ जाएंट हो जाएगा रेज़ेंट इतना होगा कि वह यह मर्क्यूरी आन वीनस जो पहले दो प्लानेट से प्लाइट के पूरे रैंकिंग में तो उनको वह अपने अंदर समाले गा मेंस उसके अंदर चले जाएंगे इतना बड़ा हो जाएगा सन अर्थ का जो है अर्थ का टेंपरेचर बहुत बढ़ जाएगा लाइक इसका और एक अच्छा इफेक्ट ऐसा होने वाला है आपको अगर पता है जो हम देखने वाले आगे भी कि जुपिटर के प्रमूंन के में एक मूंन है अमंग डर्फाय के के अंदर वाटर बाटर के टिक वाटर फूर्टर है हमें इसी फॉर्म के अंदर लिकविड फॉर्म में यह अभी तक पता नहीं है बट वाटर है यह तो डेफिनेटली पक्का पता है इन आइस फॉर्म जब सूरज जो है बढ़ जाएगा उसका पूरा शेप तो डू टू डैट यह जो युरोपा का आइस है या जो भी फॉर्म है आइस वाटर का उसकी वज़े से सूरज के हीट की वज़े से यह युरोपा का जो आईस है में युट होके युरोपा के उपर लाइकन अभी अर्थ के उपर सीम्हे की युटे से युटऊ ऑपर फूरवे समुंदर सी ओशाणी लगएंगे एंड सॉटी 모घ्ली गाइस जी हम एक्स्प्लॉर करते हैं सोलरो सिस्टिम को bending अंड़ और अभी इतने साल हम्मारी स्पेसीज रहेगी नहीं रहेगी आलग बात है बट ऐसा होता है तो वी केन शिफ्ट इफ वी हाव था टेक्नोलोजी वी तस इन दिस कमिंग प्रेड तो इन दाट केस्ट वी केन शिफ्ट आवर होल सिविलाइजेशन तो सम अधर सैटलाइट्स औ यहां पर एर्थ के एक्स्पांड होने से जो आई सी वाटर है वो मेल्ट होके ओशन हो जाएंगे और वी केन विल्ड आवर ओन इको सिस्टीम और तो एसे अलग अलग छोटे-छोटे इंट्रेस्टिंग फैक्ट से यह सब को मिला के आप अगर एक करोगे तो आपको पता च यह सब को दिख रहे हैं यह स्क्रीन मेरी यह सब्सक्राइब है यह सब्सक्राइब है यह सब्सक्राइब है यह सबसे इंपोर्टन इलिमेंट या जो भी है एक वो क्या है जिसके आराउंड सब्सक्राइब हो रहा है सब्सक्राइब यह सबसे इंपोर्टन है सोलर सिस्टिम का विकॉज वाय इट एक्चुली कंट्रोल्स आल प्लैनेट्स फ्रॉम इस ग्रैविटी एफेक्ट तो हम अभी स्टेप बाए स्टेप जाएंगे सब्सक्राइब पहला जो बता है उसका नाम कोई बताएगा क्या है तो तो जो है उसके बाद आएगा मर्क्यूरी देन उसके बाद आता है विनस विनस के बाद क्या आएगा एर्थ आएगा एर्थ के बाद मास के बाद जुपिटर जुपिटर के बाद सी घूटन सबस्रेइब यह सैटन सैटन के बाद आएगा युरानुस एन गीवास्ट और ॉब्हानुस इस नियुकोओ कोई है इसमें add करते हैं जो हम स्टेप बाइस टड़ी करेंगे तब उसे हम लेंगे इतने एट प्लानेट से जो हमारे संक्यारों हो रहे हैं इस आवा फैमिली सोलर फैमेली कह सकते हो आप इसमें जो सबसे ब्यूटिफुल प्लैनेट है वो है अर्थ विकॉज वाय इस अब होम और उसके बाद बाकी के प्लैनेट साथ है तो हम स्टार्ट करेंगे आज सर्ण के साथ तो बिफोर स्टार्टिंग डैट हम पीपीटी में यह नहीं देखने वाले हम थोड़ा सा एक और टूल यूज़ करेंगे यह प्लैनेट सैंसर को स्टड़ी करने के लिए और वो टूल है सोलर स्कोप का तो यहां पर हम उसे शुरुआत करेंगे जस्ट मुझे बताईए आपको स्क्रीन दिख रही है या नहीं सो वी कैन गो फारवड स्क्रीन द क्या दिखला है आपको कि अधिए पूरी एंटाइर स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ तो आपको पूर्ट अभी दिखरा आपको यह स्क्रीन आप यह स्टेटर टूल यह जो एक टूल है सॉफ्ट्वेर कह सकते हो यह आप इसे को मैं तो प्रोग्राम कहूंगा यह प्रोग्राम में इसका यूज करके हम पूरा स्वलर सिस्टीम को स्टेप बाइश्टेप देखने वाले हैं तो सेंटर वी हैव आप वर संसेंटर में संहें उसके बाद जिस आपने कहा की जो नेक्स्ट स्ट प्लैनेट है अफ्टेर का मर्कुरी के बाद आता है वेनस बेदे खे बाद आब ब्यूतिफुल प्लैने अर्थ एर्थ का मून है खुट्का इसको छोड़के सभी प्लैनेट्स जो है हमारे उसको मून से तो मार्स आएगा अर्थ के बाद यहां पर आप देख सकते हो मार्स को अभी यह मार्स के बाद जो एक छोटे-छोटे यह जो आपको दिख रहे है यह चोटे-छोटे जो पत्थर है स्टोंस आप कह सकते हो एक चुली एस्टरोइड है और इसका पूरा एक रीजन ही आता है अफ्टर मार्स उसे हम एस्टरोइड बेल्ट कहते यह एक मिटर से लेके या उससे भी कम से लेके कई किलो मिटर तक उसकी शेप होती है देन अफ्टर बिगेस्ट प्लैने अवर सोलर सिस्टीम आएगा वट इस जुपिटर जुपिटर के बाद अर्थ के बाद जिसे में कहूंगा ब्यूतिफुल प्लैने इन आवर सोलर सिस्टीम वो आएगा सैटर सैटर यहां पर इस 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 आटर वाइट इस वीटिफुल इस जान रिंग जान रिंग दैन उसके बाद जो है आता है यूरेनस कहा पर गया यहां यहां पर यूरेनस ओके यूरेनस के बाद आएगा नेप्चुन यहां पर सो दिस इस दो सोलर सिस्टीम अभी हम स्टार्ट करेंगे सन से जो हमारे सोलर सिस्टीम का इंपॉर्टर्ट इलीमेंट है करें तो सन को जाकि विजट करेंगे हम ओड़ी तो सन एमग्जेकली क्या है कोई and fusion में जो मास रिडेक्शन होता है उस और गोर्जन होता है एनरजी में लाट अफ इनरजी इसे हम हाइडरोजन फ्यूजन कहते हैं थर्मोनुक्रियर फ्यूजन तो नहीं के उपर जब से सन एक्जिस्ट है और आज तक continuously एसे fusions हो रहे हैं उसमें लॉट ओफ एनरजी क्रिए होती है इन वेरियस फॉर्म लाइट हीट एनरजी और भी कुछ फॉर्म से तो इसे फॉर्म में उसमें एनरजी आती है ओके तो सन के बारे में थोड़ा सा यहां पर क्या-क्या है उसके पैरामेटर वो देखेंगे उसका जो इक्वेटोरियल डायमेटर है मेंस वाट डायमेटर ऑप्शन जहां पर हम कहते कि उसके जैसा हमने जब कॉडिनेट सिस्टेम सीखा था उसमें बिग सरकल था स्पीर में तो टाइप के सरकल होते हैं बिग सरकल एंड स्मॉल सरकल तो जैसा बिग सरकल है उसका वो डायमेटर है तो वो कितना है 1.39 मिलियन किलोमेटर्स ओके देन उसके बाद है मास कि संका मास कितना है तो 1.9 इंटो 10 रेस तो 30 केजी अब यह जो नंबर्स है मैं यह क्यों यहां पर एक स्प्रेंट कर रहा हूं ज्यादा डीटेल में नहीं जा रहा विकॉज इस वेरी एवेलेबल ओन नेट अलसो सिर्फ हमें एक आइडिया आना चाहिए कि यह कितना बड़ा है इसले में यहां पर दिखा रहा हूं यहां पर एक टर्म आता है गया गैलेक्टिक सेंटर डिस सब्सक्राइब कर दिस्टेंस प्रम आव गैलेक्टिक सेंटर डिस्टेंस कहते हैं वह कितना दिखाई दे रहा है आप 26,038 लाइट यहां पर लगबग 26,000 कह सकते है आप इतना लाइट यह संग गैलेक्टिक सेंटर से दूर है अभी एक लाइट यह कितना होता है सबको पता है या बताओ यहां पर यहँई कोई बताओ आकुकैल गदका कितना होता है लिए यह एक सेकन में लाइट का जो डिस्टन्स ट्रैवल होता है वह लगबग होता है 3 лес के जादा किलोमिटर पर सेकन अब यहीथ अगर साल भर ट्रैवल करेगी तो वह जितना इस्ट्नश क्रैवल करेगी उस डिस्टंस को कहते हैं लाइट यह वन लाइट यह उसके बाद रोटेशन पिरिएड कि सन को खुद के एक्सेस के अराउंड रोटेट करने के लिए लगभग 25 डेज लगते हैं विच डेज अर्थ डेज हम यह अर्थ के रेफरेंस से पूरा देख रहे हैं सो जो डे लगता है यह गैलेक्सी का जो रोटेशन होता है वह एक कम्प्लीट करने के लिए सन को कितना डायम लगता है तो 225 million years okay again that years is reference to Earth year surface gravity जो है यहां पर है कितनी है यह 274 ग्राविटी का यूनिट क्या होता है मिटर पर सेकंड okay because gravity is a acceleration जैसे आमने देखा था कि एक्सेलरेशन का यूनिट होता है मिटर पर सेकंड किलोमेटर सेकंड स्क्वेर किलोमेटर पर सेकंड स्क्वेर ऐसा आप कह सकते हो जब किलोटर देन सर्फेस टेंपरेचर जो है लगबक 6000 केल्विन होता है आप इसे यहां पर जो है 5778 यह दिया है यह एवरेज टेंपरेचर दिया है मैक्सिमम टेंपरेचर 6000 तक भी जाता है मिनिमम कभी कभी कम भी होता है 5000 सम्टिंग 200 तक तो इन्होंने एवरेज यहां पर किया है अभी उसके बाद जो देखेंगे हम अभी यह जो है इंपोर्टन्स इसका कि जशन और सब्सक्राइब को कहा कि होस्ट स्टार है तो उसे सोल भी कहते हैं आपने बहुत फिल्मों में यह एक एस्ट्रोनॉमिकल टर्म में कहा देखा होगा कि सोल वन सोल टू सोल थी तो यह एक्जैक्ली क्या होता है कोई बताएगा इसके उपर थोड़ा स्टडी करो आप फिर मुझे बताओ कि सोल का हम यूनिट कभी स्तमाल करते देन अभी कॉंपोजिशन क्या है मैंने जैसे बताए कि हर स्टार के दो पैरेमिटर्स इंपोर्टन होते फर्स्ट वन होता है मास सेकेंड होता है इलिमेंट और कंपोजिशन इलिमेंटर कंपोजिशन क्या है तो यहां पर आप देख सकते हों कि सर्ण का जो कंपोजिशन है उसमें आपको हाइड्रोजन मिलेगा मोस्ट ऑफ दपार्ट मिन्स थ्री कॉर्टर ऑफ दशन मास ही हाइड्रोजन और रिमेंग जो है वह उसके बाद होता है हेलियम और उसक ही कंप्लिट हुआ है यहां पर थोड़ा डिस्टंस देखेंगे सन का क्या है और से और सन अर्थ से लेके सन का जो डिस्टंस है वह कितना है यहां पर बताया है 149.6 मिलियन किलोमेटर तो जनरली कितना होता है वह फिर यहां यहां पर दी है यह क्या है कोई बताएगा यह होता है यह होता है अस्ट्रोनॉमिकल यूनिट मींस अर्थ से लेके सन का जो डिस्टंस कंसिडर करते है हम मिंस मेजर करते है 15 करोड किलोमेटर उसे वन अस्ट्रोनॉमिकल यूनिट करते अभी यह कभ इस्तमाल होता है जब हम सोलर सिस्टिम के डिस्टंस का जब हम एक्सट्रेशन देते हैं कि जुपीटर सन से कितना दूर है तो हम वहाँ पर वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का इस्तमाल कर सकते या फिर सन के आसपास जितने स्टार्स है उससे नजदिक उनको अगर मेजरमेंट करना है तभी भी हम astronomical unit का यूज कर सकते हैं बट उसके फार आप जाओगे मिजदूर और तब जाके astronomical unit आपको कम पड़ेगा आपको फिर light years में calculate करना पड़ेगा तो solar system और उसके आजपास जब हम measuring करेंगे distance के बारे में करेंगे तो astronomical unit वहाँ पर आपको दिखाई देगा की बताया है जैसा मैंने आपने आपको गैलेक्सी स्टडी करते वक्त तो मिलकी वेए एक स्पाइरल गैलेक्सी है और संजो है अपने solar system के साथ उसके थर्ड आर्म में है तो यह पूरा संग के बारे में को संका इसके बाद जो next area आता है डीटी जोन आ हम यहाँ पे जो है वह यहां भी एक or ही होता है और उसके बात जो है कंवेक्ट्यू जोन होता है जहां पे हीट करियेट होते है जहां पर हीट का प्लाजमा होता है मैंसी प्लाजमा मैटर यहां पर आपको दिखाई देगा अभी कोई बताएगा car के कोर में किसका reaction होता है और रेडेटिव जोन में किसका reaction होता है कि यस कि मैं बताता हूं सवन के कोर में hydrogen का नहीं तो helium का fusion reaction होता है कि कोर में ज्यादा gravity होती है और डैट ग्रैविटी कॉजस हेलियम तो कंवर्ट इन्टो दो कार्बन and that conversion we call thermonuclear fusion of helium उसके बाद का यह जो area आपको दिख रहा है ready to zone वहाँ पर आपको दिखाई देगा कि hydrogen का fusion हो रहा है because hydrogen compared to helium light element है तो उसको जो gravity force या जो pressure लगता है यह reaction होने के लिए वो कम लगता है as compared to helium जितना आपका element heavy होता जाता है उतना उसको force जो है fusion reaction करने के लिए वो जादा लगेगा energy जादा लगेगी तो sun के core में gravity force बहुत जादा होता है उसकी वजह से वहाँ पे ही helium का fusion हो सकता है तो sun के core में होता है helium का fusion बाहर जितना जाओगे वहाँ पे आपको hydrogen का fusion देखने को मिलेगा ओके सो यह पूरा sun का structure मैंने जस्ट आपको बताया detail में आप इसका structure चेक में study कर सकते हो बाद में बट फिलाल तो यह structure काफी है understand करने के लिए sun के उपर होता क्या है अभी थोड़ा रिटर आएंगे एक और एक fact में यहाँ पर आपको बताऊंगा regarding sun sun जो है sun के अंदर जो energy create होती है most of that energy is heat form and the light form जो light sun के अंदर create होता है most of तो आपको बताए कि light means photon photon particles होते package energy package particle तो यह photon particles जो है वह बाहर आने का try करते हैं from the core and its layer but due to immense density of matter and plasma photons को बाहर आने का जो वह है वो मिलता नहीं they get diverted वह एक लूप में अंदर ही अंदर divert होते रहते हैं जहां पे sun के particles को बाहर आने के लिए सिर्फ लगने चाहिए दो सेकन या उससे भी कम बट वहां पे लगते हैं लगभग 10 lakh years कितने 10 lakh 10 lakh years लगते हैं प्लाज्मा एंद अधर मैंटर देंसिटी इस सो इमेंस कि फोटन पार्टिकल्स को भी डाइवर्जन करते हैं और वह अंदर ही घुमते हैं और फिर बाद में वह और तक आते हैं जितना टाइम उनको लगता है आने को वह तो इस इंट्रेस्टिंग कल आप अगर जाओगे बाहर और आप अगर देखोगे सर्ण की दूप सूरज की दूप आपके उपर आ रही है तो most of that particle जो है सन के फोटन से वह 10 lakh year पहले क्रियेट हुए है जो अभी आपके पास आ रहे हैं ओके इंट्रेस्टिंग फैक्ट अबॉट दसन सन जो है एक ड्रॉफ जैसे यहां पर लिखा है कि यलो ड्रॉफ प्लैनेट है मिंस वाड कि एक नॉर्मल सा स्टार है बहुत छोटा भी नहीं कह सकते आप उससे और बहुत मैसीव भी नहीं कह सकती नॉर्मल सा स्टार है उसका जो फिवेल है अभी तक 50% खतम हुआ है 50% बाकी है जो 4.5 बिलियन येर तक रहेगा according to the calculation of that mass and its shape then उसके बाद वो convert होगा red giant में जैसा last lecture में बताए कि red giant केसे होते है क्या cause होता है red giant बनने में तो वो बनेगा red giant and then red giant बनने के बाद उसका explosion होगा due to the collapse of its own core and वो explosion उसे कहते है planetary nebula okay and that explosion के बाद जो center में बचेगा वो white drop बचेगा तो ये all sun के बारे में अभी हम थोड़ा सा वापच जाएंगे हमारे solar system में now we start our planets sun के बारे में किसी को कुछ questions है कि ये थोड़ा सा और भी जानना है ये समझ में नहीं आया कि ये आगे जाए सन से mercury को study करें विकाज़ डीटेल स्टड़ी करने को तो बहुत है सन के लिए या किसी भी planets किसी भी elements के लिए बट फर बेसिक अंडरस्टेंडिंग मैं आपको बता रहा हूं आपको इंडिविजल या और भी अगर सेशन होंगे आगे जनरल सेशन तो पर्टिकुलरली सन के बारे में बात करेंगे कि solar flares क्या होते है डार्क स्पोर्ट्स क्या होते है देन बहुत सारी चीज़े सर्ण की खुद की एक electromagnetic field है तो उसका क्या मतलब है उसका क्या effect है इस वेरी डीप टॉपिक्स बट जेसा आगे आगे देखें के टाइम मिलता है तो वह सेशन समले के प्रटिक एक फिलाद इस बेसिए का फॉल यहम अभी स्टा टर्टे मर्कुरी तो मर्कुरी को हम देखें गे तो मर्कुरी को विजिट करेंगे जाके like this okay this is the mercury now you can see it is very similar to our Moon Moon के जैसे आपको दिखता होगा right actually but mercury is somehow different तो mercury के बारे में देखेंगे इसका जो equatorial diameter है वो लगबक 4879 km है मास जो है आप देखोगे अभी आप इसे सबसे elliptical orbit में रिवाल होता है अराउंट कीजिए नोट डाउन कीजिए या जस्ट मेमराइज कीजिए कि यह कितना कम है मास जैसे आप अगर और भी प्लैनेट्स देखोगे दीरे दीरे तो आपको comparison समझ में आएगा कि यह mercury का मास इतना कम है तो वो क्यों है वो भी एक अच्छा सा टॉपिक के discussion के लिए बाद में कर सकते देन मीन डिस्टंस प्रॉम सन अभी mercury का एक फैक्ट है जो में बाद में डिसकस करने वाला हूं अगर हम देखेंगे इसका और्बिट देखिए यह जो मर्क्यूरी का और्बिट है मिस यहाँ पर थोड़ा सा कंपेर करोगे तो ज्यादा इलिप्टिकल जो है मिस जो डिस्टंस आप देख रहे हो यहाँ और यहाँ पर यहाँ पर यह काफी कि डिफूरंशेट है यह ओके सो इससे बिजर्बिट भी कहते है अपरी का बिजर्ब विकास वाई कि बहुत सारा डिफूर्दर्स आता है यहाँ से और यहां से तो मर्कूरी का और्बिट जो है वो बहुत ही elliptical है as compared to other planets इसलिए यहाँ पर mean distance from sun किया है means higher and lower का mean करके आपको यहाँ पर दिया है वो आता है 60 million kilometers 60.3 million kilometers okay the rotation period 59 days means rotation complete करने के लिए mercury को खुद के access के around 59 days लगते मिस अर्थ के compared to 2 months लगते solar orbit जो है means उसका year एक year कितना है तो 88 days का है means उसका जो revolving speed है around the sun वो 88 days है obviously आप कह सकते हो कि यह sun से नजदिक है तो ज्यादा gravity effect है इसलिए उसको speed भी उतना उसे मिलाए okay the surface gravity of mercury is 3.7 meter per second square okay then surface temperature is 167 degrees celsius अभी यहाँ पर दो temperatures आपको दिखाई दे रहे है temperature day temperature यहाँ पर बताया है 473 degree and night temperature जो है minus 183 degree अभी इतना difference क्या है means दिन में 470 degree जाता है एन रात में इतना कम why it is happening there इतने नजदिक है sun से तो रात को भी temperature थोड़ा सा means कितना साड़े 300-200 तो होना ही चाहिए ना बट यह तो minus में जा रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है mercury के ओपर yes कोई बताएगा no atmosphere oh yes no atmosphere yes right answer atmosphere जो है mercury को पर नहीं है zero atmosphere but atmosphere होने से क्या होता है और उसमें क्या होता है और उसमें क्या होता है कि ग्रीन हाउस गैसे जो होते है उसमें mostly carbon dioxide है carbon monoxide है sulfur dioxide है तो यह गैस क्या करते है visible light जो है उनके आरपार जा सकती है visible light okay आपको पता है कि sun की visible light जो है खुद के साथ energy लाती है heat energy गैसे जो है वह उसको आरपार जाने देते मिंस उसके थू जा सकती है और अर्थ के surface के उपर जाके मिस आके वह reflect होती है in infrared अर्थ के surface के उपर collide होके वह infrared में reflect होती है बट इस थ्री gases absorb that infrared within them कि यह तीन गैसे जो है carbon monoxide carbon dioxide and sulfur oxide वह उस infrared को absorb करते है infrared उनके थू जा नहीं सकती होके वह heat energy जो होती है infrared heat energy वह trap हो जाती है atmosphere और फिर अर्थ में आप देख सकते हो कि दिन में और रात में जो temperature deviation है वह जादा नहीं है because why we have a environment or atmosphere and we trapped sun energy heat energy in that atmosphere but यह जो है यह mercury में absent है completely इसलिए सब mercury face करता है sun की और तो उसका temperature 400 400 तक जाता है but when it facing opposite to sun तो sun का कोई heat light ही उसके उपर नहीं आता तो that time night time जो temperature है यह minus तक जाता है okay simple reason अभी next mercury का ज्यादा study शुरुआत में किया नहीं है because we definitely know that mercury के उपर life होई नहीं सकती but after some days जब मिशन mercury के उपर छोड़े गए तो एक बहुत issue आया था कि mercury जैसा यहाँ पर है आपको पता है कि solar orbit पिरेड जो है 88 days का मिन्स उसका जो revolution बहुत फास्ट होता है तो इतने फास्ट revolution में सैटलाइट्स को जियो स्टेशनरी और्विट में रखना और लैंडिंग करना बहुत ही critical टास्क था इसलिए due to technology shortage mercury को study करना बहुत ही critical जाता था बट आफ्टर डैट कुछ ऐसे technology है हमने लैंड भी किया मर्कुरी के उपर मैसेंजर करके है शायद मैसेंजर यह स्पेस्क्राप तो लैंड करके फिर हमने study किया है बट जो मर्कुरी का study जादा नहीं हुआ एक मैसेंजर वन मैसेंजर टू शायद और उसके बाद लेटेस्ट एक अभी था उसका नाम नहीं यादा रहा तो इतने स्पेस्क्राप किये है तो जैसा मैं मर्कुरी के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग फैक बताने वाला वुबाद में उसमें हम देखेंगे तो यह है पूरा मर्कुरी मर्कुरी का थोड़ा सा structure हम देखेंगे क्या है जिस वन अभी मर्कुरी का structure जो है उसमें आपको दिख रहा है कि कोर जो है मर्कुरी का काफी बढ़ा है लार्ज कोरे बह सबसे जादा आइरोनिक नहीं कर सकते यह रहाएन बेस कोर जादा है सबसे इन आवर टोटल प्लैनेट उसके बाद जो है सॉलीड सिलिकेट रॉक्स जो है यह उसका यह मैंटल है यह वाला और जो खरस्ट है उसमें surface दो सबस्क्राइस में यह बेसिकली अमर्क्यूरी का स्ट्रक्षर है ओके तो इस अल बाउट मर्क्यूरी के बारे में किसी को कुछ पूछना है वी वहां प्राइट्मोंस्पेर कुछ भी नहीं है को बताया क्या है अभी एक इंट्रेस्टिंग फैक्ट है कि मैं आपको अगर बताऊगा तो आपको लगेगा कि इतना सूरच से नजदिक होकर भी मर्कूरी के उपर water detect हुआ है मैं के सूरच से सबसे नजदिक है तो कोई बताएगा के से कहां पर है कैसा है कि यह सब्सक्राइट नहीं पता किसी को कुछ आइडिया कि यहां पर आपने देखा इसका मोल्टन आयन का यहां पर तो वाटर होई नहीं सकता तो इसमें भी क्या है कि में बाद में बताँ公art अगा अगर अगर मर्कुरी का स्टडी κंटिणू रखा तो मर्कुरी के जो क्रस्ट है न靠ी अ मुझे और्ध्विक जादा होते रहते हैं एर्थ क्यूंक प्लocy जादा होने के कारण जीसा मैंने का था कि हमें जो स्पेस्क्राप छोड़ेते हमने वह भी बहुत क्रिटिकल ऑप्रेशंस में छोड़ेते क्योंकि इतने और्थक्वेक्स और वह होते रहते क्योंकि मर्क्यूरी और सन इनके बीच काफी कम डिस्टंस है जो टाइडल लॉकिंग जो कहते ना और उसका जो ऑर्बिट है वह भी इलिप्टिकल है तो यह ग्रेविटेशनल चेंज आता रहते है पूल में और उसके कारण क्रस्ट जो है ना यह मुमेंट होता है क्रस्ट का अउटर क्रस्ट और उसके कारण काफी अर्थक्वेक चैन मुमेंट्स क्रस्ट के होते रहते तो उसके जितना भी बाटर है वह और बिलोव सरफेस टीकी नहीं पाएगा क्यूंकि सरफेस हर जगह से ओपन होता है उसमें हीट जाती है या जो भी है तो कॉर में तो नहीं है means in ground under the ground water नहीं है कुछ गरेटर भी सब्सक्री पर उपर आपको वह मिलेगा क्रेटर पैज पर ते तो वहाँ पे एक एक एसा है की चुछ जो है अभी एक आसा एक कि मर्क्यूरी का कि मर्क्यूरी जो रिवल्ड होता है में खुद के एक्सेस के आराउंड वह एक्सेस अल्मोस्ट 90 डिग्री है विद रिस्पेक्ट टु दप्लेन वेर इट रिवॉल्विंग आराउंड दसन सन के रिवॉल्व में जो रिवॉलुशन हो रहा है मर्कुरियू का इन कम्पेरिटु डैट रेफरेंस ऑप प्लेन जो से खुद के एक्सेस के राउंड रोटेशन होने का वो 90 डिग्री है कम्प्लीट ली एक अगर हम यहां पे थोड़ा सा सोलर सिस्टिम भी चेक करेंगे यहां पर इसे में थोड़ा सा रोटेट करता हूं अब अगर यह देखोंगे मर्कुरी जो खुद के एक्सेस क्या रोटेट हो रहा है यह यह जो उसका खुद का रोटेशन है तो यह रोटेशन जो होता है यह अल्मोस्ट 90 डिग्री होता है और यह 90 डिग्री होने के कारण exactly होता क्या है यह जब 90 डिग्री में रोटेट होता है तो अल्मोस्ट जो सन के रेज है यहां पर जो रेज आते हैं यह टैंजेंट ली जाते है और यहां पर जो इसके यहां पर जाधा डिप आपको नहीं दिख रहा होगा बट यह क्रेट जो है वह अल्मोस्ट 14 foot 14 meters 50 meters deep है तो वहाँ पर जो water particles है वह ic form में अभी वैसे ही है जैसे जब वह comments और asteroids से आये थे वहाँ तक sunlight आता ही नहीं वहाँ इस एंगल ऑफ रोट एकसेस का जो एंगल है rotation का वह completely 90 डिग्री में almost 90 डिग्री इसकी वज़े से इस craters में sunlight आती ही नहीं है इसलिए वहाँ पर जितना भी पानी है मिस आइसी form में जो पानी था planets के उपर वह अभी वैसा ही है एक्चुली वह जो last mission था जिसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा उसने जब मैपिंग किया पोलर मैपिंग किया पोलर मैपिंग में सब्सक्राइब कि यह पूल से लेकर साउथ पोल तक उसे मैप करना तो उनको डिटेक्ट हुआ यहाँ पर वाइट एरिया आइसी वाइट एरिया और वहाँ पर फिर बाद में पता चला कि आइस है और फिर वह आइस के से आया वगरा वह थेरीज वहाँ में था तो नेक्स्ट व्क रॉम मर्क्यूरी वी विल को नेक्सट लैनेट से ऊके तो जाएंगी वीनस को विजिट करनेगे अभी विद्स का जो है दो टाइप का है सर्फेस आप से लिलेख करोगे तो सर्फेस अलगग दिखेगा मैं और यह ऑर्वीटल विनस अलग दिखत सबसे ब्राइट स्टार स्टार में दिखेगा वह विनस है तो विनस को आप वहाँ पर देख सकते हैं तो विनस प्लैनेट जो है वह सेकंड प्लैनेट है है हमारे सोलर सिस्टेम का इसका दो टाइब का विजिए सब्सक्राइश होता है एक और देक्षिदैन होता है और एक सब्सक्राइब को पढ़ो कुझी ओसे ऐसा ही वंद। होता है तो उसके मुझे से राइट यस विनस का इटमोस्फिर बहुत ही ठीक है इसलिए उसका सर्फेस आप नॉर्मल टेलिस्कोप या जितने भी ऑब्सर्वेशन से डिटेक नहीं होता जब हमारा पहला विनस के उपर स्पेस्क्राब गया तब जाके हमें विनस का मिनस सर्फ रहेंगे लिक्वीड वाटर भी रह सकता था ऐसा हमने प्रिडिक किया था बट एक्च्वल जब सर्फेस के उपर लैंड हुआ देखा तो विनस जो है पूरा एक डेजर्ट टाइप उसका मिनस सर्फेस निकला तो विनस को एक्स्प्लोर कौन से कंट्री ने पहले किया था से जाधा कोई बताएगा सिंपल क्वेशन है कंट्री या और्गनाइजेशन या यह यह रशीया ने सबसे ज़्यादा विनस को पहले एक्स्प्लोर किया था विकॉज विनस के उपर लाइफ या लाइफ जैसा फॉर्म होने के बहुत ज़्यादा चांस थे विकॉज विनस जो है वह और्ट के जैसा है स्टीन अलसो अन शेप और साइज अलसो इविए इस सिस्टर और त्यूर्ट की वीच्टतर हम कह सकते हैं जैनल टर्म में बिकॉज इट शेप और एफ सबसेशन मीनेरल एन इलिमेंटल कंपोजिशन वेरी सिमिलर टू अर्यक्ट अट जैसा उसक टू या टू बिलियन इयर्स फ्रम नाउ विनस के उपर बड़े-बड़े ओशन थे पानी बहुत था लाइफ भी हो सकती थी लाइफ का तो अभी तक प्रूप नहीं है बट यह जरूर प्रूप मिला कि पानी बहुत ही ज्यादा था मिल जैसा मास के उपर देखते ना पानी थ साथा वाटर था तो इसलिए विनस के दो यहां पर स्ट्रक्चर दिखाई देते और्बिटर स्ट्रक्चर मिन्स वाट विद क्लाउड जैसा हमें टेलिस्कोप या जैसा हम उसे आप्जर करते वैसा एंसरफेस का उसका स्ट्रक्चर या एपिरियंस इसा है ठोड़ा इसका सलोपेडिया या उसका डीटेल इंफॉरमेशन देखेंगे इसका जो इक्विटोरियल डायमेटर है यह है त्वेल थाउजन हंडेड़न फोर किलोमेटर देखें आप यह अर्थ के अल्मोस्ट सेम ही है ओके देन मास्ट जो है वह भी सेम ही आपको मिलेगा फाइव पॉर प एक जो दिन है वह 24 घंटे का होता है बट यहां पर जो एक दिन है वह लगवक को सबसेड़ होता है हमारे प्लाइने यहां उसके उसका एक यह जो है एक साल जो है टो हनुट अट्यूट तो उसके एक दिन से भी कम है आपका एक दिन में लगबग दो बड़े भी आ सकते हैं आप आगर वहाँ पे रहने को गए तो देन सर्फेस ग्राविटी जो है 8.9 मिटर पर सेकंड स्क्वेर है और जो सर्फेस टेम्प्रेचर जो है वह लगबग 462 डिग्री सेल्सियस यह हमार सबसे होट या सबसे हाइट प्लैनेट है अभी ऐसा क्यूँ कोई बताएगा क्योंकि तो सबसे नज़ती ज्यादा ही होना चाहिए बट विनस का सबसे ज्यादा क्यूआ है वेनस जो हीट होती है वह ट्राप हो जाती है और इससे वह हीट अपूरता है राइट विद्ध के ऊपर सल्फूरी सल्फर डायक्साइड और कार्बन मोनोक्साइड यह बहुत ही ज्यादा है यह यह मैं आपको गर्व ट्राइड है और अर उसकी वजर वहाँ पर बहुत ज़्यादा लाएं उससा कहते है कि वहाँ बहुत जटाधर हो तो जब्राइशन होता है , तो उसकी वज़एसे सल्फूरीस आइसिड का रइन फップूर दा को है वह एज रेन वहाँ पर आता है अभी नीचे अगर आप देखोगे दो क्लाउड ऑप सल्फिरिक एसीड जो बताए मैंने डस्ट रिफ्लेक्ट मोस्ट अप दे सनलाइट बैक टू स्पेस यह अच्छा फैक्ट है कि जैसा मैंने कहा कि यह जो है विनस यह थर्ड ब्राइटेस् सब्सक्राइब अगरफिशन ऑब्जdef तो पहला सबस्य जबग सकते हैं यह सथखता कि गएंगे तो दूँद्स को अगरफिएुखिफे जे पंपना संट हैं एक अगर टोटल कहेंगे 24 अवर्स मैं तो पहला ला सप आशन है second moon है और third winner से अभी यह क्यों है यहाँ पर simple सा बताया है क्योंकि इसका जो cloudy है gaseous environment उसकी वज़े से most of the visible light है वो reflect होता है surface से या cloud से और उसकी वज़े से वो बहुत ही bright दिखता है और you know that कि जो inner planets है inner planets means what कि earth के और sun के अंदर distance के अंदर जो planets है उसे inner planets के तेहम तो जितने भी inner planets है उनको आप अगर observe करोगे तो उनके phases दिखते हैं जैसे मून के phases होते हैं फुल मून से लेके जो complete मून होता है मेंस पूरा इस से लेके phases में वैसे ही यह planets के phases दिखते बट आपको उसको एक तो पहले जो था जब light pollution कम था तो वीनस के phases भी naked eye से देखे जा सकते थे बट अभी इतना नहीं देखे जा सकते आपको telescope का यूज करन होना पड़ेगा वीनस के phases देखने के लिए तो यह phases भी उसी कारण है क्योंकि इनर प्लैनेट्स होते है तो इनर ऑब्जर्वर एंड मेजर लाइट सोर्स इसके बीच में जितना भी आएगा वह इनर प्लैनेट्स में कंसिडर करते ही और उनके phases आएगे और यूनो डैट कि कि सन और अर्थ इसके बीच में से विनस अगर गया डेलाइट में तो ट्रांजिट कहते है उसे तो विनस ट्रांजिट मर्कूरी ट्रांजिट आपने सुना होगा लास्ट डिकर्ड में बहुत बार नहीं बट उसे बहुत लोगों ने देखा है रेर इवेंट होता है यह भी कि निया कहांद हमusta थो उसके डेंस में आपको को में मिलेंगा डेंस आयन डेंकल मिलेगा उसके बाद लिकविद आयाइन लिकविड निकेल मिलेगा solid silicate rock मिलेंगे जो mercury में भी आपने देखे होंगे जो crust है यहाँ पे solid silicate rock crust यह काफी कम मिलेगा आपको यहाँ पे क्योंकि Venus जो है यह काफी दूर है Earth से तो यह अभी भी एक live planet के जिसा ही consider किया जाता है means live planet क्या होता है कि जिसके core से लेके crust तक अलग-अलग reactions चलते रहते हैं ओके और जिसका core अभी भी active है उसे live planet के ते तो live planet के category में आता है समाओ तो crust उसमें कमी आता है तो structural combination यहाँ पे आपने देखा इसका orbit से में है ठीक है so this is all about Venus Venus के बारे में और भी एक important चीज है जो मैं आपको एक solar system में दिखाऊंगा आप मुझे बताईएगा कि क्या अलग है Venus के बारे में इसका rotation हम शुरू करेंगे इसका rotation हम शुरू करेंगे इसका rotation हम शुरू करेंगे इससर कि आप इसका अपुद्ध में या मस्य थो ecc जब डारे मेंट से और हो के अन्टिक लॉक्वाइज यस फिनस जाओन होगा टोटल होगाए के बारे में आज के सेशन में हम इतना इस देखेंगे सन देख अपने मर्क्यूरी देखा विनस देखा तो अभी जो है मैं एक अनॉंस्मेंट यहां पर करने जा रहा हूं इडिस फॉर पार्टिसिपंट्स जो पार्टिसिपंट्स है हमारे रितिका अर्नव वैश्णवी और कौन है वेदान्थ है आ जाया हुआ नहीं है ओके तो जैसा आपको बताएं कि यह और गविंग टॉपम एमेचर एस्ट्रोनोमर अप्टर कॉंप्लिटिंग दिस और आपको एमेचर एस्ट्रोनोमर नहीं कहिए सकते न आपने कोर्स कम्प्लिट किया है तो तो आपको प्रोजेक्ट करना पड़ेगा एक्जाम नह सब्सक्राइब करना है और वह सब्मिट करना है कि एक प्रोजेक्ट में ऐसा देने जा रहा हूं कि जितने भी हमारे मिशन्स हुए है फ्रॉम सर्ण टू यूरेनस और नेप्चुन वह आपको प्रोजेक्ट में उसकी इन्फॉर्मेशन डालनी है कि सर्ण के उपर अभी तक कि सब्सक्राइब करना है तो आपको एक प्रोजेक्ट उसमें से कंप्लीट करना है और आपको सब्मिट करना है आपको सब्मिट करना है एक एनलिस से वह होगा और आपको एक एमेचर एस्टोन आमर हम कह सकते हैं तो यह अलग-अलग प्रोजेक्ट हम निकालेंगे और आपको असाइन करेंगे ऐसा नहीं है कि आपको सर्टन टाइम पिरेड में दो आपको जितना भी टाइम मिलता है थोड़ा-थोड़ा टाइम करें निकालके इंटरनेट का यूज करो वी आलसो है वे आवर ओन लाइबरेरी ओनलाइन लाइबरेरी उसका यूज करो और एक छोटा सा एक पाच से दस पेजेस का वह प्रोजेक्ट बनेगा वह आपको सब्मिट करना है ओके तो टोड़े वी आर गोंग तो स्टॉप यह इन नेक्स सेशन हम और के साथ कंटीनू करेंगे तो आज सेशन इतना ही था एक लास्ट पार्ट जो मैंने बताया आपको या बताने वाला हूँ कि जो लास्ट तीन डेस थे हम एक ऐस्ट्रोनॉमी कॉन्फरेंस में गए थे वी आल एक्शुली अटेंड डैट कॉन्फरेंस वे इस वेरी ब्यूटिफुल ऑच्वा उसमें क्या हुआ कि एक प्रोजेक्ट की इनफर्मेशन हमें मिली उस प्रोजेक्ट में सीटीजन साइंस मिस्की जो नॉर्मल पीपल से जिनको कोई बैक्गराउंड नहीं है साइंस का या एस्ट्रोनॉमी का वह भी एस्ट्रोनॉम प्रेजेंटेशन के उपर आता हूं वापस से में सो बिफोर डिसकेसिंग डैट प्रोजेक्स आपको स्क्रीन दिख रही है मेरी यह सब्सक्राइब तो जिसमें आपको कहा था कि मैं मर्कुरी के और विनस के कुछ क्विक अपको बताऊंगा देन वी स्ट प्रोजेक्स लगेरिक्स हम लाप तेंप्रेज़ फ्लक्टुए समर्सिस्टिं जो फ्लक्टुएशं होता इस वेसे अपर बहुत होता है प्रोटी सबसे जादा मर्कुरी के ऊपर एस्ट्रॉइद इंपक्ट हुआ है वो क्यों ह starts से नजदिक है और उसके बीच में मर्कूरी है जिसको खुद का कुछ एटमॉस्पियर नहीं है और उसका जो रोटेशन पिरेड है अरॉंड वह भी फास्ट है तो प्रोबैबिलिटी आप इंपेक्ट बढ़ता है इसमें और वह उसके उपर बहुत हुआ है इस बिजर ऑर्बिट मैंने जैसे बता है कि इलिप्टिकल शेप जो है वह इतना जादा या इस कंपेर टू अधर प्लैनेट देन सर्फेस आइस लोकेटेड नियर पोल्स मैंने अल्रड़ी बता है उसका रीजन क्या है इनॉर्मस आयन को जो कोर है एस कंपेर टू प्लैनेट हक्पेस उसका कौर काफी बड़ा है अगर प्लैनेट के उपर कंपेर करो गेक्मिल अ बता धिστले लास्ट जो मीशन बोलर में लिये छोड़ा थर दो उसने पूरा सर्फेस मैंप किया है पोलर मैपिं तो इसका पूरा सर्फेस मैं हुआ है और एक रीजन है कि वह काफी छोटा है साइज में इसलिए उसका पूरा मैपिंग हम कर पाए देन थीनेस्ट एटमोस्पिर इन सोलर सिस्टेम और वियर्ड टेल्स क्या कंसेप्ट है अभी इतना टाइम नहीं है डीटेल में जाने के लिए उसके सर्फेस के जैसे मैंने आपको कहा कि क्रस्ट जो है उसके उ टाइप कहा गया इसलिए एक और इंपोर्टन चीज़े मैगनेटिक टोर्नेडो आते मिस्वाट की एटमोस्पियर तो नहीं है मर्कुरी के उपर तो भी मैगनेटिक इतना यह टोर्नेडो क्यों आते वहाँ पर तो कोई इसका मुझे रीजन बताएगा या फिर आप इसे मि सब्सक्राइज आसो बताओ क्या है ओके तो यह नहीं है कि यह कुछ फैक्टस थे हमजिस के कुछ नहीं होटर चला गया फिर क्या हुआ इतना पहले उसके उपर इतना क्लावडी इन्वर्मेंट भी नहीं था बट क्यों क्लावडी होगा इतना यह उसकी बहुत रीच हिस्ट्री है तो उसके उपर एक सेशन इस्टर रर्थ कहते जिसे इस मैंने कहा मून जैसे उसके भी फेज़स होते बहुत रांजिट रेर केस में होते क्योंकि आपने देखा है कि वो इसका रिवॉलूशन पिरेड जो है वह इतना कम है अरॉंड दसन डे से बी कम है सोरी डे से बी जाधा है बट कम इंटेक्स कितने बताया था मैंने टूहन्डेड सम्थिंग तो उसके वज़से उसके ट्रांजिट जो होते वह भी काफी कम होते हैं रेर है यह होट है जैसा मैंने आपको कहा कि पूरे सोलर सिस्टीम में सबसे जाधा टेंपरेचर विनस का है विनिशन वलकैने सिटी बहुत ज़्यादा यहां पर नो कमपेनियन जैसा आपको पता है मर्कुरी और विनस को कौन सा भी सैटलाइट नहीं है नैचरल सैटलाइट लाइफ इन दे क्लाउड एक ऐसा रिसर्च अभी कर रहे है कि जो लाइफ माइक्रो फॉर्म में लाइफ हो सकती है क्या तो इसलिए वापस से रशिया एंड इसरो अलसो ओनो इंट्रेस्टेट तो सेंड दियर स्पेस्क्राप्ट तो स्टड़ी इन क्लाउड अगें देन डेफिल्स लाइक यह जैसे आपको मनें बताए कि उसका एक डे जो ह जो फ्यूचर है उसका वो क्या है यह एक इंट्रेस्टिंग फैक्ट है क्योंकि इतना थीक क्लाउड सर्फेस होने के वज़े से उसके सर्फेस के ऊपर काफी कम स्पेस्क्राप छोड़े गए है इसलिए अभी पूरा सर्फेस उसका एक्स्प्लोर भी नहीं किया गया है तो स्पेस्क्राफ्ट विजिटर्स जो है वह काफी गए बट अगें कि वह लैंड नहीं हो पाए रशिया ने उसके उपर काफी स्पेस्क्राप छोड़े थे बट डियू टू इस थीक इंवर्मेंट वह इंपक्ट होते थे डिस्ट्रॉय होते थे क्योंकि आपको दिखने बात है वह भी थोड़ा अलग टॉपिक है सोवेट सक्सेस जैसे मैंने कहा कि रशिया का काफी उसमें कॉंसेंट्रेशन था विनस के स्टडी में शाइनिंग ब्राइट वापस सबसे ब्राइटेस्ट है आफ्टर मून इन नाइट स्काइए सोर्स ऑप शैडो जैसा एकलिप्स आ यह भी एक विंड उसकी जो है ड्यू टू इस क्लावड उसमें बहुत सारे क्या कह सकते आप उसे तूफान वगरा होते हैं तो उनका अलग स्टडी भी किया गया है कि कैसे उनके क्लावड विंड पैटर्न साते हैं वगरा यह तो यह क्विक ट्वेंटी फैक्ट से पॉर व पूने नॉलेज क्लस्टर यह एक बॉड़ी है गवर्मेंट बॉड़ी कह सकते हो सेमी गवर्मेंट तो इसमें उनका जो फॉर्मेट है वह एसा है की कॉमन पीपल्स जो है सुसाइटी में ओके यह इंट्रेस्टेट बट यह उनका परपस है और उस परपस के लिए जो भी डेटा जनरेट होता है के अब्जर्वेशन का विकॉज वी हाओ टेक्नोलोजी नौ विच कैन जनरेट लॉट ओफ डेटा तो उसको अगर एनलेसिस कर पाए सिंपली jugar सिंप्ल तаздहुए कि एक गैलेक्सी होती है गैलेक्सी में जो चेंजेस आते हे विल्यों बिल्लियंग्र स्में आते तो तो अगर आपको उसके changes को track करना है तो फिर आपके पास इतना lifetime चाहिए billion years का तब track कर पाओगे नहीं तो आपको एकी साथ billions of या millions of galaxy को study करना पड़ेगा तब आपको galaxy का lifetime life changes पता चलेंगे अभी particular group of people इतने galaxy को study नहीं कर पाएंगे तो फिर हम ऐसा कर सकते है कि million of million people या thousand of people study millions of galaxy तो यहां पर कुछ हमें possibility दिखती है फिर अगर यह data हमें मिल पाए कि बहुत सारे लोग मिलके बहुत सारी galaxy को study करेंगे तो हमें कुछ patterns कुछ standard changes दिखाई देंगे then we can teach our computer और our computer computer program to study this galaxy by their own जिसे हम artificial intelligence कहते हैं या machine learning कहते हैं तो इस machine learning को develop करने के लिए हमें data चाहिए observation का analysis का सौरी observation का तो है बट analysis का तो वह करने के लिए पुने knowledge cluster ने invite किया है citizens को citizen science project के अंदर जिसमें हम as a common people simple don't have any background in astronomy वह galaxy को study करेंगे उनके parameters लिस्ट आउट करेंगे और वह data submit करेंगे अभी यह पर होता क्या है कि common people को train करने के लिए आपको कुछ तो भी standard process चाहिए training की और वह training की process बनाने के लिए आपको as a amateur astronomer में आप और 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 भी लोग है उनकी मदद पुने knowledge cluster ले रहा है ताकि हम वह standard process pattern बनाके उनको दे सके ताकि वह एक train program बनाए और वह लोगों को सिखा है और बाद में फिर वह लोग millions of galaxy को study करें वन मिलियन गैलेक्सी टार्गेट है यहाँ पे और फिर वह गैलेक्सी पैटर्न study pattern हम उसको मिलाके एक artificial intelligence का program बनाएंगे बनाने वाले है जो फिर वह data जो आएगा आने वाला है टेलिसकॉप से गैलेक्सीस का वह automatically analysis करेगा और हमें result देगा तो यह पूरा ऐसा system है तो उसके अंडर उन्होंने एक website program develop किया है जहाँ पर आपको यहाँ पर में एक शायद आपको यह दिखाई नहीं देखा क्योंकि screen sharing नहीं किया है मैंने एक मिट में entire screen sharing करता हूँ कि दिख रहा है आपको screen मेरा कि यह सब्सक्राइब का लिंक में आपको सबको ग्रूप में देने वाला हूँ www.csa.pkc.org.in तो यहाँ पर एक login आपको बनाना है जो अलड़ी में ने बनाया है एक सैंपल के लिए जब आप यहाँ पर उस login को create करोगे तो एक एसा आपको आपका profile photo होगा some information आएगी कि आपने कैसा कौन सा काम है organization क्या है अभी आपको क्या करना है जम टू galaxy analysis यहाँ पर आपको जाना है तो यहाँ पर एक सिंपल सा window आता है जहाँ पर types of galaxies होती है shell galaxy जैसा मैंने आपको galaxy के types में बताया था कि अलग-अलग types की galaxy होती है तो आपको कौनसी भी टाइप की galaxy यहाँ पर observe करनी है number of way ने मिलेगी one by one और उसके parameters यहाँ पर दिये हैं लाइक टाइडल टेल्स क्या होती है शेल क्या होती है रिंग क्या होती बार स्पाइरल galaxy group and cluster क्या होता है एज उन डश्ट लेन smooth unlisted feature की यह list से भी अलग कुछ features आपको दिख रहे है क्या उसके उपर आपको click करना है और submit करना है okay now you say that कि हमें तो इतना training नहीं है galaxy observe करने का या उससे देखने का तो उसके लिए आपको यहाँ पर पार गेट स्टार्टेड में आपको यहाँ पर एक information है कि यह project क्या है कैसा वर्क होता है एं इंट्रोडोक्टरी लेक्चर का यहाँ पर सेशन है पूरा वीडियो लिंक्स इसमें step by step आपको strain किया गया है उनकी रिस्पेक्ट्टिव साइन्टिस्ट एं उन लोगों ने यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको एक डेमो देता हूं यहाँ पर वीडियो का केसा है यह जो लेक्चर है यह मैडम है दीशा मैडम है दीशा मैडम है शी है पीच्डी इन एस्ट्रोफिजिक्स और कॉस्मोलोजी तो उन्होंने पूरे लेक्चर में बताए कि गैलेक्सिस कैसी होती है उनके फीचर्स क्या होते है यह पूरा तो आप step by step यह दिख रहा है आपको कि स्थाल कीशनल तो पूरा इसमें बताया है कि गैलेक्सिस क्या होती है कैसे आब बाइवन करने हैं पूरे आपको यहां से आइडिया आएगा आपको देखना क्या है यह पीचर केसा होता है आपको फिर आपका जो project participate का यहाँपे जाके One Million Galaxy project है उनका OMG ओके One Million Galaxies यहाँपे One Million Galaxies का data study करने जा रहे हैं ताकि उस data से वो एक ऐसा AI डेवलब कर सके जो AI को हमने वह हमें बताएगा कि यह गैलेक्सी कौन सी है विच टाइप ऑप गैलेक्सी इस फीचर्स क्या है वगरा यह सब तो यह एक प्रोजेक्ट है आप सब लोगों में से जिनको एस्ट्रोमी में कुछ कॉंट्रिबुशन करना या कुछ गेम नहीं खेलना जिनको मोबाइल के उपर और इसा करना है तो वह एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं काफी अच्छे एक्टिविटी है इस साइट के उपर आप जाके फेले आपको अगर कोई दिक्कत आती है तो हमारे शशी कांसर है वह आपको बताएंगे पूरा प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन केसा होता है क्या करना है आपको कीजिए और उस डेटा को एनलेसिस करके सब्मीट कीजिए आफ्टर कम्प्लिटिंग दिस ओल ना यू गेट सर्टिफिकेट ऑप नॉलेज पु इस डेटा के ऊपर काम करने के लिए सिटीजन्स को तो यहां पर आप जाके एक आपना प्रोफाइल बनाईए वीडियो देखिए और फिर वन बाइवन जितना दिन में पाच-दस गैलेक्सी किए वीकेंड में पाच-दस कहा से आप यह मोबाइल से भी कर सकते हो लैप्टाप डेक्स्टॉप कहा से भी आप यह कर सकते हो ओक तो इसमें आपको कुछ आभी क्वेश्चन है जो आप पूछना चाते हूँ कि येस यहां से आपको एक एक्सपिरियंस मिलेगा कि साइन्टिस्ट जो है वह डेटा कैसे एनलिसिस करते हैं जो डायरेक्ली आता है टेलिस्कोप से उस डेटा को आप खुद एनलिसिस कर पाओगे और आप अगर इस फिल्ड में आगे भी कुछ रिसर्च करना चाते हो तो इस इस दो गूड स्टार्ट फॉर यू सो किसी को कोई क्वेश्चन है इसके बारे में भी और जो हमने पहले सोलर सिस्टीम का स्टड़ी किया उसके बारे में भी तो अभी क्वेश्चन लेंगे ने तो विल कंक्लूड टूड़े सेशन यस है कोई क्वेश्चन थोड़ा सा आपका आवाज ब्रेक हो रहा है प्लीज आप अरेंज यह नहीं है क्या वहां पर कुछ यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यूज और आपका मोबाइल नंबर लगते है उसके लिए बस उतनी इंपॉर्मेशन आप साइन अप पे क्लिक करोगे और वो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर सकते हैं ज्यादा इंपॉर्मेशन नहीं लगती है और इसकी लिंक में ग्रूप में डाल दूंगा आप चेक कर लोगा कि और कोई क्वेश्चन किसे का इन कमिंग डेज हम भी थोड़ा गैलेक्सी के उपर कुछ एक पर्टिक्लर डेडिकेटेड लेंगे आपको उस वीडियो से जो समझ में आए जितना समझ में वहां से समझो और बात में कुछ बचता है जो आपको समझ में नहीं आया तो हमारे लेक्चर में वो कवर कर अगे बात में ओके तो सोलर सिस्टिम के बारे में किसी को कुछ क्वेश्चन है जितना अभी तक हमने देखा सन विनस मर्क्यूरी के बारे में लो और में के थे आखाउर्सर ेफजेर शैरा हम अरो शैर लाडने में रहल इसार के वहआर्स मेर्स आखार्स घूर्स्चन झाट autoconken अज फ flavors a और अधी कوس सब्सक्राइब करना पड़ेगा जो हम में सब्सक्राइब करेंगे बट में एक सिंपल सा बताता हूं जब सोलर सिस्टीम और सन फॉर्म हो रहा था काफी डाइनमिक्स क्रिएट हुआ था सोलर सिस्टीम में जो अब्यापको स्टेबस अरबिट में नहीं था वो लगबक मार्स या या डान्स कह सकते यह इतना चल रहा था मासेश है का तो इन इस उभल डाने कि जो partners क्यूपर बेल्ट है क्यूपर बेल्ट और उसके बाहर जो और भी इलिमेंट से विच इस नॉट ए पार्ट ऑप आवर सोलर सिस्टेम तो ग्रैविटी पूल और यह पूरे डांस की वज़े से वह कॉमेट्स जो है और जो एस्टरोइड जो है वह संक्यूर एट्रेक्ट होने लगे और यूणो डाट की संच और एट्रेक्ट होने से पहले यह तीन प्लैनेट्स आते हैं अपने अर्थ मार्स तीन स्विनस और मर्क्यूरी जो रॉकी प्लैनेट से टेर स्थेल प्लैनेट्स जिसे हम कहते तो यह थे तो लौट्स आप एस्ट्रोइड एंड कॉमेट्स से उनके साथ जितने भी वाटर एंड आइसी पार्टिकल्स थे यह पूरे इस प्लैनेट के उपर डिस्ट्रिबूट हुए है तो आपको मर्क्यूरी से लेके मार्स तक वाटर के पार्टिकल्स या वाटर मिलेगा ओके बट अर्थ ओनली गेट लकी कि अर्थ ही लकी था जो प इसमोस्फियर बन सके और हम अभी जो वाटर देख रहे वह अभी तक है अर्थ के उपर बट मर्क्यूरी विनस और मार्स यह इतने लखी नहीं थे शायद यह उनकी पोजिशनल सिच्वेशन ऐसी नहीं थी बट डूट अलग-अलग रीजन के वजह से उनके उपर का जो पा अर्थ के बनने के साथ वाटर नहीं था वह बाद में आया गया इट अर्थ का गैस्ट है वह जिसे आपके घर में कोई आता है तो वी कॉल गेस्ट तो वाटर जहें गेस्ट है आप अगर उसे अच्छे से इस्तमाल या ट्रीट नहीं करोगे तो इन फ्यूचर दैट सुरी विनस के प्लैनेट और अर्थ के बीच में था मैं ऐसा कहूंगा विनस के ख्लोस था वह बहुत लगभग वह ज सके ऑर्पिट में ही उसकी ऑर्पिट सुम्टाइम्स क्रॉस्ट विनस और बिच तो वह जो था ना Venus के बीच में प्लैनेट तो Venus और उसके collisions हुए है बहुत पहले जब water भी नहीं था Venus के ऊपर तब की बात है तो वह collisions हुए है और इसकी वज़े से वह प्लैनेट था वहां पे बत देन उसकी कोलिजन एंड पूरा इसके वो अभी नहीं है मेंस वो अभी फॉर्मेशन में नहीं दिखता आपको वहां इसी के कारण वीनस और आर्थ के ओर्बिट में इतना डिस्टन्स है यह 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 राइट यह कोई और क्वेशन और जो हमारे स्वेशन है यह अश्डबल्स इस स्टेब alpha याइज सटेज में है अभी थोड़ा सामें भड़ा डीटेव आपको बता रहो बहुँर्ब्र independent के में कि जब कौन सा ही सेलेस्टियल सिस्टेम स्टेबलाइज होता है जैसा हमारा सोलर सिस्टीम है तो उसमें मास एक्विलिब्रियम कंसेप्ट आता है मिस हमारे सूरज का जितना मास है जितनी ग्रैविटी वो बना रहा है स्पेस टाइम का जितना इफेक्ट वो दे रहा है जो बताया आपको तो यह बैलेंस सिस्टेम अभी पूरा है सोलर सिस्टेम में हमारे इसके वज़े से तभी अभी जब कोई हम एस्टरोइड का उब्जर्वेशन लेते तो हमें दिखता है कि एस्टरोइड की जो एक और्बिट है जितने बाहर से एस्टरोइड आ रहे है वो पर्टिकुलर एक डिरेक्शन में ही जा रही है और्बिट इसलिए अभी भी बहुत साइंटिस्ट को लगता है कि एक प्लैनेट है जो बहुत दूर है और वो इस एस्टरोइड को अपनी और खीच रहा है मिन्स उनके और्बिट को एक की डिरेक्शन में नाइन्थ प्लैने होना चाहिए ऐसा कंसिडर कर रहे है मिन्स इफ टेके संग का जितना मास है और सोलर स्टिम में इतना डिस्ट्रिबूट हुआ है मास तो उसके वज़े से भी एक नाइन्थ प्लैनेट होना चाहिए बट अभी वह डिसकवर नहीं कर पा रहे है मिन्स ओके और कोई क्वेस्टन है किसी को ओके तो विल स्टॉप टूदेश लेक्चर इट इस नाइस तू है यू आज अगेस यू गेट लॉट अप्वेस्टन स्टडी करिये अस्ट्रोमी को सोलर सिस्टिम को और बिग क्वेस्टन्स आप निकाल के लाएए ओके थैंक यू अल आफ बाल के लूट अट तक यू सबट निए वे यूर भी वाऊंट थैंक है अजय को यू ऑटिश अट बनतो, की यू टीछ यू झाल आट आट अट नए और एंट